दोस्तों नमस्कार, यहाँ बात करते हैं योग आयुर्वेद स्वास्थ्य के बारे में। किस प्रकार से अपने आहार विहार को ठीक रखकर, संतुलित रखकर रोग मुक्त रहा जाए, सुखमय जीवन जिया जाए। मैं डॉक्टर मनमोहन लखेड़ा आज बात करूँगा बूस्टर डोज क्या होती है और इसके लगाने के क्या क्या फायदे होते हैं के बारे में।
बूस्टरडोजक्याहैइसकेफायदे। दोस्तों, जब से कोरोना का प्रकोप पूरे विश्व के साथ भारत में भी पड़ा है हुआ है, तब से कोरोना के संक्रमण के बचाव के लिए मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, हाथ बार बार साबुन से धोना आदि कार्य करने से हम इसके संक्रमण से काफ़ी हद तक बच सकते हैं और बचे हैं। और दोस्तों, इसके साथ ही इसका टीका आने के बाद बचाव का एक और बड़ा हथियार हमारे हाथों में आ गया है, जिन्हें अपनाकर हमने अपने को और सुरक्षित कर दिया। अर्थात दोस्तों, कोरोना के बचाव के लिए कोरोना का टीका लेकर अपने शरीर में एंटीबॉडीज़ बनाकर सुरक्षित कर लिया। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं टीका में बूस्टर डोज क्या होती है, इसके क्या फ़ायदे होते हैं और कोरोना की बूस्टर डोज के बारे में वैज्ञानिक क्या कहते हैं आदि के बारे में। बूस्टर डोज क्या होती है? बूस्टर डोज कोरोना का टीका ही है। दोस्तों, बूस्टर डोज उन लोगों को दी जाती है जो पहले कोरोना टीके की दूसरी दोनों खुराक ले चुके हैं, दूसरी खुराक भी ले चुके हैं, क्योंकि दोस्तों दोनों खुराक लगवाने के तीन से छः महीने के अंदर प्रतिरक्षा में कमी हो जाती है, यानी एंटीबॉडीज़ कम होने लग जाती है शरीर में। लेकिन तीसरी खुराक या बूस्टर डोज है तो वह प्रतिरक्षा को बढ़ाने में मदद करती है और दोस्तों गंभीर संक्रमण की या अस्पताल में भर्ती होने की संभावना कम हो जाती है। नंबर दो, इसे लेकर शोध के नतीजे क्या कहते हैं? दोस्तों, स्वास्थ्य विशेषज्ञों का कहना है कि जिन लोगों में दोनों खुराक लेने के बाद भी पर्याप्त मात्रा में एंटीबॉडी नहीं बनी है, उन्हें तीसरी खुराक के रूप में बूस्टर डोज देने की आवश्यकता हो सकती है। दोस्तों, माना जाता है कि बुजुर्ग का टीका कम प्रभावी है क्योंकि दोनों टीका लगाने के बाद भी कम एंटीबॉडीज बनती है। नंबर तीन, किन देशों में बूस्टर डोज की अनुमति दी गई है? दोस्तों, इजराइल जैसे देश कोरोना के खिलाफ जंग में अपनी बूस्टर अभियान के साथ आगे बढ़े हैं। अमेरिका और यूरोप भी इजराइल के नक्शे कदम पर चल रहे हैं। दोस्तों, ऐसा इसलिए क्योंकि कई अध्ययनों में कहा गया है कि छः महीने बाद टीका का प्रतिरक्षा में गिरावट हो रही है। और दोस्तों, ओमिक्रॉन और डेल्टा जैसे नए वेरिएंट के काफ़ी संक्रमण होने के चलते भी इसकी ज़रूरत महसूस की जा रही है।
नंबर चार, पहले लगे टीके की लगती है booster dose. दोस्तों, कई देश मिक्स एंड मैच टीकों का उपयोग कर रहे हैं। साथ ही कई कंपनियाँ यूनिवर्सल बूस्टर टीका बना रही है। दोस्तों, रूस का, रूस में एक खुराक वाली स्पुतनिक लाइट का उपयोग booster dose के रूप में हो रहा है। एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन के दो शॉट्स के बाद बूस्टर के रूप में इसकी प्रभावकारिता का मूल्यांकन करने के लिए अध्ययन जारी है। नंबर पाँच, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी WHO का इस पर क्या कहना है? दोस्तों, WHO इस साल booster dose देने के पक्ष में नहीं था। दोस्तों, WHO का कहना है कि इससे दुनिया भर में वैक्सीन की किल्लत हो सकती है, साथ ही गरीब देशों पर इसकी मार पड़ सकती है। इसलिए दोस्त, क्योंकि दोस्तों कोरोना की booster dose से महामारी बढ़ने के बजाय बढ़ सकती है। वायरस और ज़्यादा तेज़ी से फैलेगा, वायरस का म्यूटेशन काफ़ी ज़्यादा होगा। वैक्सीन उन देशों को भी मिलनी चाहिए जिसे अभी तक नहीं मिली। ज़्यादा जोखिम वाले लोगों को बूस्टर खुराक दी जा सकती है। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। देखते रहे Lakhera Ayurveda को। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए और लेते रहिए योग आयुर्वेद स्वास्थ्य संबंधी नई नई जानकारियाँ। नमस्कार।